आइए आप सभी का स्वागत है SONU HOME KNITTING चैनल में। तो मैं आज सबके लिए सिलाइयों से एक scarf लेके आई हूँ, जो कि ये सबसे यूनिक डिज़ाइन है। ना आपने देखा होगा ना कभी बनाया होगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे सिलाई पे फंदे ले लिए हैं। आपके इसके लिए मोटी वाली आपको सिलाई लेनी है और ऊन भी थोड़ा सा मोटा लेना है, यानी कि सिक्स प्लाई या आप एट प्लाई ऊन लें इसके लिए, तो उसकी scarf बहुत अच्छी बनती है। तो सबसे पहले पहला फंदा हम यहाँ पे सीधा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, जाली डालते हुए फिर से सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, यहाँ सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, यानी जाली डालते हुए सारे फंदों को हम यहाँ पे सीधा बना लेंगे। डिजाइन की हमारी पहली लाइन है, फिर धागा आगे करेंगे, यहाँ पे सारे फंदों को यहाँ पे इस तरह से सीधा सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और इसे भी सीधा बना लेंगे। तो छः फंदों से हमने स्टार्ट किया हुआ था, तो छः से देखिए कितने फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह फंदे हो गए। अब देखिए उल्टे साइड, उल्टे साइड सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। आप ये scarf किसी के लिए भी बना सकते हैं, बच्चों के लिए बनाए, बड़ों के लिए बनाए, लेकिन ये लेडीज़ के लिए ही है। लेडीज़ के लिए बनाए, गर्ल्स के लिए बनाए। तो इस तरह से करते हुए हम ये दूसरी लाइन भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। दो लाइनें हमारी कंप्लीट हो गई। तीसरी लाइन, पहला फंदा और लास्ट का फंदा हमें दो बार बुनना है, ये ध्यान रखना है आपको। पहला फंदा सीधे साइड से, तो पहले फंदों को हम सीधा बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक बार बुना, फिर से ये फंदा वापस इस सिलाई पे चढ़ाएंगे और पीछे साइड से एक बार इसे सीधा बना देंगे। तो पहले फंदे हम दो बार बुनेंगे, उसके बाद सारे फंदों को सीधा बनाएंगे इस तरह से। इस तरह से सीधा बना लें आप। अब देखिए लास्ट के फंदे को हम दो बार बुनेंगे, इस तरह से एक बार बुने, फिर से इस फंदे को पीछे साइड से एक बार बुन लेंगे। इस तरह से सिलाई डालना है आपको। तो ये हमारी देखिए पहली लाइन कंप्लीट हो गई। दूसरी लाइन सारे फंदों को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, जितने भी फंदे सभी को हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे।
सिर्फ सीधे तरफ से आपको ध्यान रखना है, पहला फंदा लास्ट का फंदा हमें दो बार बुनना है क्योंकि फंदे को हमें लूज रखना है। इस तरह से देखिए फिर सीधे आ जाएंगे। इसी तरह से बस यही दो लाइन आपको बार बार रिपीट करना है। सीधे तरफ से सिर्फ ये ध्यान रखना है कि पहला फंदा और लास्ट के फंदे को दो बार बुनेंगे, दो बार बुनना है और उल्टे फंदे को सारे तरफ से उल्टे उल्टे बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो पहला फंदा देखिए इस तरह से हम सीधा बनाएंगे, दोबारा सिलाई पे चढ़ाएंगे इसे और पीछे साइड से इसे सीधा बना लेंगे। इस तरह से करते हुए सारे फंदे को हम सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। फिर देखिए लास्ट का फंदा आ गया। लास्ट का फंदे को भी हम दो बार इस तरह से बुन लेंगे, एक बार बुना, फिर इस फंदे को फिर सिलाई पे लेंगे, या तो फिर आप इस तरह से कर सकते हैं, ऐसे लेना है आपको धागे को घुमाना और ये वाला फंदा इस तरह से उठाते हुए हम इसमें इस तरह से इसे गिरा देंगे। तो ये हमारा दो बार हो गया इस तरह से बुनाई। फिर उल्टे तरफ से हम उल्टा बना लेंगे। इसी तरह से करते हुए आपकी लंबाई कंप्लीट कर लेनी है। तो चलिए मैं आगे आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे लंबाई कंप्लीट करके रखी हुई है। अब देखिए पूरा बन जाने के बाद अब यहाँ से सिलाई चेंज हो जाएगी आपकी। तो यहाँ पे सिलाई मैंने छः नंबर सिलाई ली हुई है, देख सकते हैं मोटी वाली है। दोनों का अगर आप साइज़ देखें तो दोनों में फ़र्क दिखा देती हूँ मैं आपको। अभी मैं आपको इससे बता रही थी, लेकिन आपको इस तरह से मोटी वाली सिलाई से बनानी है और ऊन भी थोड़ा सा मोटा लेना है आपको। जब आपकी सिलाई कंप्लीट हो जाए तो पहला फंदा को दो बार नहीं बुनना है आपको। देखें अब यहाँ पे एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी ओर करेंगे, एक फंदा यहाँ पे हम उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा। इसी तरह से करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते, एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा, जैसे हम बॉर्डर बनाते उस तरह से। तो पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सीधे उल्टे करते हमने ये फंदे को बुन लिया। तो मैंने आपको बताना भूल गया कि मैंने यहाँ पे सिलाई पे कितने फंदे डाले हैं। तो मैंने यहाँ बाईस फंदों से स्टार्ट किया हुआ है। बाईस फंदे से लेते हुए फिर मैंने जाली डालते हुए यहाँ पे टोटल हमारे फंदे बन के हुए हैं फोर्टी थ्री फंदे बन के हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ आपको, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस अड़तीस चालीस बयालीस और इकतालीस, यानी फोर्टी थ्री फंदे हमारे इस सिलाई पे बने हैं। ट्वेंटी टू फंदों से आपको स्टार्ट करना है इसे बनाना। अब देखिए उल्टी रो, उल्टी रो जो जैसा फंदा दिखेगा हमें उसी तरह से बुनना है। पहला फंदा हमारा उल्टा आ जाएगा तो हम इसे उल्टा बना लेंगे।
धागा पीछे करेंगे और यहाँ पे एक फंदा सीधा बनाएँगे। यानी जो फंदे जैसे दिखेंगे मैं उस तरह से इसे बना लेना है। फिर एक सीधा, फिर एक सीधा, एक उल्टा एक उल्टा, एक सीधा करते हुए पूरी लाइन हम इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए ये लाइन कंप्लीट कर लेते हैं। एक सीधा, एक उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करना है आपको। तो देखिए इतना हमने बुन लिया। यहाँ से आपको मैंने आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसकी लंबाई कितनी बनाई है। दस इंच बनाई है इसकी, अगर इंच टेप से नापते हैं तो। अब देखिए तीसरी सिलाई तीसरी सिलाई ध्यान दीजिएगा, यही तीन लाइन हमारे लास्ट की सबसे इंपॉर्टेंट है। इसे आप अगर गड़बड़ कर देंगी तो फिर इस तरह से scarf नहीं बनेगा। पहला फंदा हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी ओर करेंगे। अब जो ये उल्टा फंदा है इसे हम इस तरह से गिरा देंगे। सीधे फंदे को फिर से हम सीधा बना लेंगे। धागा अपनी ओर करेंगे, यानी जाली डालते हुए सीधा बनाना है हमें। उल्टा फंदा को इस तरह से गिरा देना है। सीधे फंदे को हम इस तरह से जाली डालते हुए बुन लेंगे। फिर से देखिए उल्टा फंदा गिरा देंगे। सीधे फंदे को हम जाली डालते हुए बुन लेंगे। धागा अपनी ओर करेंगे, उल्टा फंदा गिरा देंगे। सीधा फंदा को हम इस तरह से जाली डालते हुए बुनेंगे। फिर देखिए उल्टा फंदा गिराना है, धागा आगे करेंगे और सीधा फंदा को इस तरह से सीधा बना लेंगे। फिर धागा अपनी ओर करेंगे, उल्टे फंदे को गिराना है, सीधे फंदे को बुन लेंगे। फिर धागा अपनी ओर करेंगे, फिर से उल्टा फंदा गिराएँगे और सीधे फंदे को बुन लेंगे। इसी तरह से करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। अब देखिए उल्टी साइड आ गए। अब उल्टी साइड दो का एक करते हुए फंदे को हम बंद कर लेंगे। इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे हम, दो का एक करेंगे, बंद करेंगे, वापस ये फंदा चढ़ाएँगे इसमें, फिर से दो फंदे लेंगे एक साथ, इसे बंद करेंगे। इस तरह से करते हुए पूरे फंदे को हम बंद कर लेते हैं, फिर आगे दिखाते हैं आपको। यहाँ पे मैंने सारे फंदों को बंद कर लिया। अब देखिए इसे खोलने का तरीका, इस तरह से हम इसे खींचेंगे। खींचते हुए सारे फंदे को खोलना है आपको इस तरह से। साइड के फंदे भी खोलेंगे, ठीक से खोलना है, इसलिए मैंने आपको लास्ट के फंदे को दो बार बुनने कहा ताकि इसके बराबर पे आ सके वो। जब हम खींचेंगे तो फंदे बड़े हो जाएँगे हमारे। और साइड के फंदे को अगर आप एक बार बुनेंगे तो फिर ये सिकुड़ा से दिखने लगेगा, यानी सिकुड़ा से लगने लगेगा ये। किस तरह से करते हुए हम इसे खींच लेते हैं। तो चलिए पूरा खोल लेते हैं, उसके बाद दिखाती हूँ मैं। तो देखिए कुछ इस तरह से जाली पैटर्न आएगी इसमें। तो पूरा खोलते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं।
तो देखिए मैंने पूरे scarf को खोल लिया है। इस तरह से ये कुछ इस तरह से ये दिखेगी। अब इसे क्या करना है, दोनों साइड पकड़ते हुए इसे इस तरह से खींचना है। देखिए ऐसे पकड़ेंगे दोनों को बराबर को, इस तरह से करेंगे और ऐसे ऐसे कर देना इसे। अब देखिए ये आपकी खूबसूरत सी scarf बन के रेडी हो गई है। अब इसे मैं नाप के दिखाती हूँ कि 10 इंच मैंने इसकी बुनाई की थी। अब इसके बाद लंबाई कितनी होती है ये। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। टोटल हमारे बत्तीस इंच बन के आएँगे आपके। जब आप इसके दस इंच बनाएँगे इसकी बुनाई तो ये टोटल जब आप इसे खोलेंगे, खोलने के बाद बत्तीस इंच बन के आएगी। बत्तीस इंच यानी हमारे बिरासी सेंटीमीटर देख सकते हैं। और इस तरह से इसे आपको लपेटना है गले में, मैं दिखा देती हूँ। ये बड़ों के लिए है तो इस तरह से आपको रखना है। ये मैंने बड़ों के लिए बनाया है, बस आपको इस तरह से गले पे रखना है, ऐसे आपको लेना है या फिर आप इस तरह से इसे बांध सकती हैं। बस गले पे इस तरह से आपको लटका लेना है। तो देखिए कुछ इस तरह से आएगी ये। या फिर अगर आपको डबल करना है तो थोड़ा सा आप इसके क्या करें, मैंने दस इंच बनाई है, आप दस इंच की जगह चौदह इंच बना लें। चौदह इंच बनाने के बाद ये और थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, इतनी भी कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह से इसे फोल्ड करते हुए इस तरह से आप गले में ले इसे। तो देखिए कितनी खूबसूरत बन के आई है, एकदम मार्केट वाली लुक है, एकदम देख सकते हैं, एकदम अनोखा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज के वीडियो आप सबको अच्छा लगा हो। तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं फिर कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.